हारनव गोश्वामी जी रिपब्लिक मेडिया नेटवर्क के सभी साथ ही देश विदेश में रिपब्लिक टीवी के सभी दर्शक देवियों और सजयनों अपनी बात बतारे से पहले बच्पन में एक चुटकुला हम सुनते थे वो ज़राब बताना चाहता हूँ एक प्रफिसर थे और उनकी बेटी ने हात्महत्या की तो एक चीट छोड़ करके गई कि मैं जिन्दिगी में ठक गई हूँ मैं जीना नहीं चाहती हूँ तो मैं काकरिया तालाब में कूट करके मर जाओंगी अब सुबह देखा बेटी गर में नहीं है तो पिस्तर मैं चिठी मिली तो पिताची को बड़ा गुसा आया मैं प्रोफिसर इतने साल मैंने मेनत की अभी भी बोले काकरिया स्पेलिंग गलत लिख के जाती है मुझे खुसी है कि अरनब बढ़िया हिंदी बोलने लगे है उन्होंने क्या बोला वो तो मैंने सुना नहीं लेकिन हिंदी ठीक है नहीं वो मेरवर ध्यान से सुनदा और शायद मुंबई में रहने के कारण आप हिंदी बराबर सीख लिए साथियों आप सब के बीचाना स्वाभाविक है का आनन्द होता है अगले महिने रिपब्रिक टीवी के छे साल पूरे हो रहे हैं मैं आपको बताए दूँगा आपने नेशन फर्स के अपने मिशन को डिगने नहीं दिया हर प्रकार के रोडे रुकावटों के बावजुद आप डटे रहे हैं कभी अरनब का गलाव खराब हुआ कभी कुछ लोग अरनब के गले पड़ गए लेकिन चैनल नरुकाहन थका और नहीं थमा साथ्यों 2019 में जब मैं रिपब्लिक समीट में आया था तब उस समय की थीम थी इंडियाज मॉमेंट और इस थीम की पुष्ट भूमी में देश की जनता से मिला जनादेश था। अनेकों दशकों बाद भारत की जनता ने लगातार दूसरी बार प्रचंड बहुमत वाली स्थीर सरकार बढ़ाई थी। देश को ये विश्वास हो गया था कि इंडियाज मॉमेंट आ गया है। आज चार वर्ष बाद आपकी समीट की थीम है टाइम आफ टांस्फरमेशन यानि जिस टांस्फरमेशन का विश्वास था वो अब जमीन पे दिख रहा है। साथिवाई देश में जो बडलाव आ रहा है उसकी दिशा क्या है। इसको मापने का एक तरीका है अर्थ ववस्ता के विकास और विस्तार की गति है। भारत को वन ट्रिलियन डॉलर की अर्थ ववस्ता बनने में लगभग साट साल लगे। 60 years 2014 तक हम लोग किसी तरह दो ट्रिलियन डॉलर के मार्क तक पहुच पाए थे। यानि सात दसक में टू ट्रिलियन डॉलर की अर्थ ववस्ता है। लेकिन आज हमारी सरकार के नव वर्ष बात भारत आज लगभग साड़े तीन ट्रिलियन डॉलर एकड़मी वाला देश है। बीते नव वर्षों में हमने दसवे नंबर की अर्थ ववस्ता से पाँचवे नंबर तक की लंबी छलांग लगाई। और ये सब सो साल के सबसे बड़े संकट के बीच हुआ है। जिस दौर में दुनिया की बड़ी बड़ी अर्थ ववस्ताएं फसी हुई थी। उस दौर में भारत संकट से भार भी निकला और तेज गती से आगे भी बढ़ रहा है। साथियों पॉलिसी मेकर से आपने एक बात अक्सर सुनी होगी। फर्स्ट ओर्डर इंपेक्ट याने किसी भी नीती का पहला और स्वाभाविक परणाव। फर्स्ट ओर्डर इंपेक्ट ही पॉलिसी का पहला लक्ष होता है और ये कम समय में दिखने लगता है। लेकिन हर पॉलिसी का सेकंड और थर्ड ओर इंपेक्ट भी होता है। इनका प्रभाव गहरा होता है दुर्गामी होता है लेकिन ये सामने आने में समय लगता है इसकी comparative study करने के लिए विस्तार से समझने के लिए हमें कई दसक पीछे जाना पड़ेगा आप लोग टीवी की दुनिया वाले टू विंडो चलाते है ना पहले और अब वाली बिफॉर एंड अप्टर वाली तो मैं भी कुछ वैसा ही आज करने वाला हूँ तो पहले जारे बिफॉर की बात कर लेते हैं सात्यों आजहादी मिलने के बाद लाइसेंस राजवाली जो economy policy अपनाई गई थी उसमें सरकार ही controller बन गई competition खत्म कर दरिया गया private industry को MSM's को आगे नहीं बढ़ने दिया गया इसका पहला नकारत्मक प्रभाव तो यही हुआ कि दूसरे देशों के मुकाबले हम पिछडते चले गए हम और गरीब होते गए उन नीतियों का second order impact और भी बुरा हुआ है भारत के consumption growth दुनिया के मुकाबले बहुत कम रह गई है इसकी वजह से manufacturing sector कमजोर हुआ और हमने investment के मोके घवा दिये इसका तीसरा प्रभाव यह हुआ कि भारत में innovation का माहोल ही नहीं बन सका ऐसे में न ज्यादा innovative enterprise बने और नहीं ज्यादा private jobs create हुई युवा सिर्फ और सिर्फ सरकारी नोकरी के भरोस से रहने लगे देश की कई प्रतिभाव ने तब काम का माहोल ना देखकर देश छोड़दे तक का फैसला कर लिया इसब उनी सरकारी नीतियों का थर्ड ओर्डर impact था उन नीतियों के impact ने देश के innovation हाड़ वर्क और enterprise की ख्यमता को कुचल दिया साथियों अब जो मैं बताने जा रहा हूं वो जानकर Republic TV के दर्शकों को भी जुरूर अच्छा लगेगा 2014 के बाद हमारी सरकार ने जो भी policy बनाई गी उसमें ना केवल initial benefits का ध्यान रखा गया बलकि second और third order effect को भी प्राफिक्ता दी गई आपको याद होगा 2019 में इसी Republic Summit में मैंने कहा था कि PM आवास योजना के तहत हमने पांस साल में डेड़ करोड परिवारों को घर दिया है अब यह आकड़ा बढ़कर पोने चार करोड से जादा हो चुका है इन में से जादा तर घर उसका माली काना हक हमारी माताओं बहनों के नाम पर है और आप जानते हैं आज एक एक घर लाखों की कीमत का बनता है याने करोडों गरीब एक बहने मैं आज बड़े संतोस से कहता हूं लगपती दीदी बने हैं शायद इससे बड़ा को रक्षा बंदर नहीं हो सकता है यह हुआ पहला इंपेक्ट इसका दूसरा परणा में सामने आया कि इस योजना से गाउं गाउं में रोजगार के लाखों अवसर त्यार हुए और आप जानते हैं कि जब किसी के पास अपना घर होता है पका घर होता है तो उसका आत्म विश्वास कितना बढ़ जाता है उसकी रिस्क टेकिंग कैपिसिकी कितनी बढ़ जाती है उसके सपने आस्मान को छूने लग जाते हैं पीए मावास योजना ने देश के गरीब का आत्म विश्वास नई उन्चाई पर पहुंचाया साथियों कुछ दिन पहले ही मुद्रा योजना के आठ वर्स पूरे हुई है ये योजना माइक्रो और स्मॉल एंटर्परनर्स को फाइनांसिल सपोर्ट देने के लिए शुरू की गई थी मुद्रा योजना के तहट चालीस करोड से अधिक लोन बाटे गए जिन में करीब सत्तर प्रतिशक महिलाएं है इस योजना का पहला प्रभाव तो स्वरोजगार में बढ़ोतरी के रूप में हमारे सामने है मुद्रा योजना हो महिलाओं के जंदन एकाउंट खुलना हो या फिर सेल्फ हेल्प ग्रूप को पोच्छान आज इन योजनाओं से देश में एक बड़ा सामाजिक बढ़ला होते हुए हम देख सकते हैं इन योजनाओं ने आज परिवार के डिसिजन मेगिंग प्रोसेस में महिलाओं की मजबूत भूमी का स्थापित कर दी हैं अब जादा से जादा महिलाएं जौब क्रियेटर की भूमिका में आ रही हैं देश की अर्थ बढ़ती हुए अर्थेववस्ता को मजबूती दे रही हैं साथिओं पीएम स्वामित्व योजना में भी आप फर्स सेकंड और थर्ड ओर इंपेक्ट अलग-अलग देख सकते हैं इसके तहट लेटेस्ट टेक्नोलोजी का उप्योग करके गरीबों को प्रॉपर्टी कार दिये गए जिसके उन्हें संपत्ति की सुरक्षा का भरोसा मिला इस योजना का एक और असर ड्रोन सेक्टर पर देखा जा सकता है जिसमें मांग और विस्तार के संभावना ये लगातार बढ़ रही है पीएम स्वामित्व योजना को शुरू करने अब करीब करीब दो ढ़ाई साल हुए हैं बहुत समय नहीं हुआ है लेकिन इसका भी सोशल इंपेक्ट दिखने लगा है संपती कार्ड मिलने पर आपसी विवाद के आशंका कम हो गई है इससे हमारी पुलीस और न्याईक व्यवस्ता पर लगातार बढ़ रहा दबाव कम हो रहा है इसके साथ ही गाउं में जिस प्रॉपर्टी के कागज मिल गए हैं उन्हें अब बैंकों से मदद मिलना और भी आसान हो गया है गाउं की इन प्रॉपर्टी की कीमत भी बढ़ गई है साथियों फर्स्ट ओर्डर सेकेंड ओर्डर और थर्ड ओर इंपक्क के मेरे पास इतनी केस्ट्रडी है कि आपका रंडाउन ही आउट आउट आउडर हो जाएगा बहुत सारा समय इसी में निकल जाएगा डिबीटी हो बिजली पानी टॉइलेट जैसी सुविदाएं गरीब व्यक्ति तक पहुंचाने की योजनाए हो इन सभी ने ग्राउन लेवल पर एक क्रामती ला दिया इन योजनाओं ने देश के गरीब से गरीब व्यक्ति को भी सम्मान और सुरक्षा के भाव से भर दिया है देश में गरीब को पहली बार सिकुरिटी भी मिली है डिगिनीटी भी मिली है जिने दसकों तक यही एहसास दिलाये गया था कि वो देश के विकास पर बोज है वो आज देश के विकास को गती दे रहे है जब सरकार ये योजनाए शुरू कर रही थी तो कुछ लोग हमारा मजा कुड़ाया करते थे लिकिनाच इनी योजनाओं ने भारत के तेज विकास को गती दिये है ये योजनाए विक्सीद भारत के निर्मान का आधार बन रही है साथियों बीते नव वर्षों से गरीब, दलीत, वंचीत, पिछडा, आधिवासी, सामान्यवर्ग, मद्यमवर्ग हर कोई अपने जीवन में स्पस्ट बदलाव अनुभव रहा है आधेश में बहुत सिस्टेमेटिक एप्रोच के साथ काम हो रहा है मिशन मोड पर काम हो रहा है हमने सप्ता के मैंड सेट को भी बढ़ला है हम सेवा का मैंड सेट लेकर आए है हमने गरीब कल्यान को अपना माध्यम बनाया है हमने तुष्टी करण नहीं संतुष्टी करण को अपना आधार बनाया इस एप्रोच ने देश के गरीब और मद्यमबर के लिए एक डिफेंसिव सिल्ड सुरक्षा का कवच काम निर्मान कर दिया है इस सुरक्षा कवच ने देश के गरीब को और गरीब होने से रोक दिया है आप मैंसे बहुत कम लोगों को पता होगा कि आईश्मान योजना ने देश के गरीबों के 80,000 करोड रुपिये खर्च होने से बचाए है जो गरीब के जेब से जाने वाला था अगर ये योजना न होती तो इतने ही पैसे गरीब को अपनी जेब से खर्च करने पड़ते हैं सोचिए हमने कितने ही गरीबों को और गरीब होने से बचा लिया है संकड के समय काम आने वाली ये अकेली योजना नहीं है बलकि सस्ती दवाईया, मुप्त टिकाकरण, मुप्त डायलिसिस, एक्सिदेंट इंशरंस, लाइफ इंशरंस की सुविधा भी पहली बार करोडों परिवारों को मिली है PM गरीब कल्यान अन्य योजना देश की एक बहुत बड़ी आबादी के लिए एक और प्रोटेक्टिव शिल्ड है इस योजना ने करोणा के संकड काल में किसी गरीब को भूखे नहीं सोने दिया आज सरकार चार लाग करोड रुपिये सरकार इसी अन्य योजना पर खर्च कर रही है चाहे वो वन नेशन वन राशनकार हो या फिर जेम ट्रिनिटी इस सभी प्रोटेक्टिव शिल्ड का ही हिस्सा है आज गरीब से गरीब को भरोसा मिला है कि जो उसके हक्त का है वो उसे जरूर मिलेगा और मैं मानता हूँ यही सच्चे अर्थ में सामाजिक न्याय है ऐसी कितनी ही योजना है इनका बहुत बड़ा असर भारत से गरीबी को कम करने में हुआ है आपने कुछ समय पहले आएमेप का एक रिपोर्ट आया है जो है एक वर्किंग पेपर शायद आपने जुरूर देखा होगा यह रिपोर्ट बताती है कि ऐसी योजनाओं के कारण महा मारी के बावजुद भारत में एक्स्ट्रीम पावर्टी खत्म होने की कगार पर है और यही तो ट्रांस्फॉर्मेशन ट्रांस्फॉर्मेशन और क्या होता है साथ होगा आप याद होगा मैंने संसद में मंद्रेगा को कॉंग्रेज सरकार की विफलताओं के समारक के रूप में पहचान दी थी उसकी 2014 से पहले मंद्रेगा को लेकर कितनी सिकायत रहती थी तब सरकार ने एक स्टड़ी कराई थी स्टड़ी में सामने आया कई जगों पर तो एक दिन के काम के बढ़ले तीस दिन तक की हाजरी दिखाई जा रही है यानि पैसा कोई और हजम कर रहा था इसमें किसका नुक्सान हो रहा था गरीब का मजदूर का आज भी अगर आप गावों में जाएंगे और पूछेंगे कि 2014 से पहले मंडरेगा में कौन सा प्रोजेक्ट बना है जो आज काम आ रहा है तो आपको ज़्यादा कुछ हाथ नहीं लगेगा पहले मंडरेगा पर जो धनरासी खर्ज भी हो भी रही थी उसमें पर्मनेंट एसस डेवलेप्मेंट का काम बहुती कम होता था हमने स्थिती को भी बढ़ला हमने मंडरेगा का बजेट बढ़ाया ट्रांसपरेंसी भी बढ़ाई हमने पैसा सीधे बैंक एकाउंट में भेजना शुरू किया और गाउं के लिए रिसोर्स भी बनाई दो हजार चवदा के बाद मंडरेगा के तहट गरीबों के पक्के घर भी बने कुए बावडियां नहरे पशुओं के शेड ऐसे लाखों काम हुए हैं आज अधिकतर मंडरेगा पैमेंट्स 15 दिन में ही क्लियर हो जाती है अब करीब 90 परसंट से अधिक मंडरेगा मद्दूरों के आधार कार्ड लिंक हो चुके हैं इससे जोब कार्ड में फर्जी वाड़ा कम हुआ है और मैं आपको एक और आकड़ा दूँगा मंडरेगा में फर्जी वाड़ा रुकने की वज़े से चालीस हजार करोड रुपिये गलत हाथों में जाने से बचे है अब मंडरेगा का पैसा उस गरीम मद्दूर के पात जा रहा है जो मेहनत करता है जो अपना पसीना बहाता है गरीब के साथ हो रहे उस अन्याय को भी हमारी सरकार ने समाप्त कर दिया है साथियो ट्रांस्फर्मेशन की यह यात्रा जितनी समकानिन है उतनी ही फिचरिस्टिक भी है हम आने वाले अनेग दसकों की तैयरी आज कर रहे है अतीत में जो भी टेकनोलोजी आई वो कई कई दसकों या सालों के बाद भारत पहुंची पिछले नव वर्षों में भारत ने इस ट्रेंड को भी बढ़ला है भारत ने तीन काम एक साथ सुरू किये एक तो हमने टेकनोलोजी से जुड़े सेक्टर्स को सरकार के कंट्रोल से मुक्त कर दिया दूसरा हमने भारत की जरूरत के मुताबिक भारत में ही टेकनोलोजी विक्सीत करने पर जोड़ दिया तीसरा हमने फ्यूचर की टेकनोलोजी के लिए रिसर्ट डेवलोप्मेंट पर मिशन मोड अप्रोच अपनाई आज आप देख रहे हैं कि देश में किस तरह और कितनी तेजी से 5G का रोल आउट हुआ है हम दुनिया में सबसे तेज गती से आगे बढ़े हैं 5G को लेकर भारत ने जो तेजी दिखाई है जिस तरह अपनी खुद की टेकनोलोजी विक्सीत की है उसकी पूरी दुनिया में चर्चा हो रही है साथियों कोरुना काल में वैक्सीत का विशय भी कोई भूल नहीं सकता जो पुरानी सोथ और अप्रोच वाले लोग थे वो कह रहे थे कि मेडिन इंडिया वैक्सिन की जरुद क्या है दूसरे देश बनाई रहे हैं वो एक ना एक दिन हमें भी वैक्सिन दे ही देंगे लेकिन संकट की घड़ी में भारत ने आत्मन्दिर भरता का रास्ता चुना और परणाम हमारे सामने हैं और साथियों आप कल्पना करो जिस बात को लेकर कि आपको इतनी खुशी होती है उस हालात में जब निर्णे करने की तित्याई होगी आप अपने आपको उस जगा पर रखो कि दुनिया कह रहे हैं कि वैक्षिन हमारी ले लो लोग कह रहे हैं बिना वैक्षिन मुसिबत आ रही है मर जाएंगे एडिटोरियल टीवी सब भरे पड़े हैं वैक्षिन लाओ वैक्षिन लाओ और मोदी डट करके खड़ा है बहुत बड़ा पॉलिटिकल केपिटल मैंने रिस्क पे लगाया था दोस्तों सिर्फ और सिर्फ मेरे देश के लिए वरना मैं भी खजाना है खाली करो है लियाओ एक बार लगा दो अख़बार में एड़ोटाइजमेंट दे दो काम चल जाएगा लेकिन हमने वो रास्ता नहीं चुना दोस्तों हमने बहुत ही कम समय में दुनिया की स्रेश्ट और प्रभावी वैक्षिन तयार की हमने तेज गती से दुनिया का सबसे बड़ा सबसे सफल वैक्षिन अभियान चलाया और आपको याद होगा अभी तो जनवरी फरवरी में कोवीड की शुरुवात भारत में शुरू अभी तो हुई थी और भारत ने मई महिने में वैक्षिन के लिए टास्पोर्स बना दिया था इतना एडवांस में सोच करके काम किया है और यही वो भी समय था जब कुछ लोग मेड इन इंडिया वैक्षिन को नकार्ने में जूटे थे न जाने कैसे कैसे शब्द प्रोग किये थे पता ने किसका दबाव था जाने क्या स्वार था कि यह लोग विदेशी वैक्षिन के इंपोर्ड की पेरवी कर रहे थे साथियों हमारा डिजिटल इंडिया भ्यान की भी आज विश्व भर में चर्था है मैं पिछले दिनों जी ट्वेंटी समीट में बाली गया था शाहिद ही कोई देश ऐसा होगा जिसने मुझे डिजिटल इंडिया की डिटेल जानने की कोशिश न की हो इतने बड़ी चर्ता है डिजिटल इंडिया को भी एक समय में डिरिल करने की कोशिश हुई थी पहले देश को डाटा बनाम आठा की डिबेट में उल जाया गया और यह टिवी वालों को तो बजा मड़ा जात है जो शबन जाल देते हैं डाटा चाहिए एक आठा चाहिए जंदन आधार मुबाइल की त्रिनिटी को रोकने के लिए इन्होंने संसर्थ से लेकर कौड तक क्या क्या प्रपंच नहीं किये दोजार सोला में जब मैं देश्वास्यों कहतना था कि आपके बैंक को आपकी उंगली पर लाकर मैं खड़ा कर दूँगा आपकी उंगली पर आपकी बैंक होगी तो यह लोग मेरा मजाक उड़ाते थे कुछ चद्म बुद्वी जी भी तब पूस्ते से मोधी जी बताईए गरीब आलू टमाटर डिजिटली कैसे खरिदेगा अज़े यही लोग बाद में क्या बोलते हैं अरे गरीब की नसीब में आलू टमाटर होता कहा है यह ऐसे ही लोग है जी यहां तक क्या थे गाओं में मेले लगते हैं मेलों में लोग कैसे डिजिटल पेमेंट करेंगे आज आप देखिए आपकी फिल्म सिटी में भी चाय की दुकान से लेकर लिट्टी चोखे के ठेले तक डिजिटल पेमेंट हो रहा है या नहीं आज भारत उन देशों में है जहां डिजिटल पेमेंट्स सबसे ज़्यादा हो रहा है दुनिया के तुलना में साथियों आप लोग सोचते होंगे कि आखिर ऐसा क्यों है कि सरकार इतना काम कर रही है जमीन पर लोगों को उसका लाब भी मिल रहा है फिर भी कुछ लोग कुछ लोगों को मोदी से इतनी परेशानी क्यों है अब इसके बाद मिडिया वालों का समय शुरू होता है और आज इसकी वजह मैं भी रीपब्लिक टीवी के दर्शकों को बताना चाहता हूं इस जो नाराजगी दिख रही है ना इस जो बवाल हो रहा है वो इसलिए है क्योंकि कुछ लोगों की काली कमाई के रास्ते मोदी ने हमेशा हमेशा के लिए बंद कर दिये अब ब्रस्टाचार के खिलाब लडाई में आदी अधूरी आईसो लेटेड एप्रोच नहीं है अब एक इंटिग्रेटेड इंस्टिजूसलाइज एप्रोच है यह हमारा कमिट्मेंट है अब आप बताएगे जिसकी काली कमाई रुके की वो मुझे पानी पी पी कर गाली देगा के नहीं देगा वो कलम में भी जहर भरते था है आप यह जानकर हैरान रहे जाएंगे कि जैम ट्रिनिटी उसकी वज़े से सरकारी किम्स के करीब दस करोड आकड़ा कम नहीं है साथ दस करोड फरजी लाभारती बहार हो गए है यह दस करोड फरजी लाभारती बहार हो गए है ये 10 करोड वो लोग थे जो सरकार का benefit लेते थे लेकिन ये 10 करोड वो थे जिनका कभी जन्म ही नहीं हुआ था लेकिन इनके नाम सरकारी पैसा भेजा जा रहा था आप सोचिए दिल्ली पंजाब हर्याना की जितनी कुल आबादी है उससे भी ज़्यादा फर्जी नामों को कॉंग्रेज की सरकार पैसे बेच रही थी अगर ये फर्जी 10 करोड नाम हमारी सरकार सिट्रिम से नहीं हटाती तो स्थीती बहुत भयावह हो सकती थी इतना वड़ा काम ऐसे नहीं हुआ है दोस्तवाई इसके लिए पहले आधार को समयधानिक दरजा दिया गया पैतालीस करोड से अधिक जंदन बैंक खाते मिशन मोड पर खोले गए अभी तक 28 लाग करोड रुपिय डीबीटी से करोडों लाभारतियों तक पहुंचाए गए डारेक्ट मेनिफिट ट्रांसपर कोई बीचोलिया नहीं कोई कटकी कंपनी नहीं कोई काली कमाई करने वाले लोग नहीं और डीबीटी का सीधा सीधा मतलब है डीबीटी यानि कमिशन बन लीकेज बन इस एक व्यवस्था से ही दर्जनों योजनों कायरकमों में ट्रांसपरेंसी आ गई साथियों सरकारी खरीद भी हमारे देश में ब्रस्टा चार का एक बड़ा जरिया हुआ करती थी लिकिन अब इसमें भी ट्रांसपर्मेशन आ चुका है सरकारी खरीद अब पूरी तरह जेम एनि गवर्मेंट इब मार्केट प्लेस पॉर्टल पर होती है टैक्स से जुड़ी व्यवस्ताओं से कितनी परिशानी थी क्या क्या परिशानी थी इसको लेकर अकबार भरे रहते थे हमने क्या तरीका निकाला हमने सिस्ट्रिम को ही फेस्टलेस कर दिया टैक्स अधिकारी और टैक्स पेर का आमना सामना ही ना हो यह व्यवस्ता की अब जो जीएस्ट्री जैसी व्यवस्ता बनी है उससे भी काली कमाई के रास्ते बंद हुए है जब ऐसे इमामदारी से काम होता है तो कुछ लोगों को दिक्कत होनी बहुत स्वाभाविक है और जिसको दिक्कत होगी वो कोई गली महले के लोगों को गली थोड़े देगा साथियों इसलिए ब्रस्टाचार की ये प्रतिनीदी डिश्टब है कुछ भी करके ये देश की इमानदार व्यवस्ता को फिर से द्वस्त कर देना चाहते हैं साथियों इनकी लड़ाई अगर सिर्फ एक व्यक्ति मोदी से होती तो ये बहुत पहले सफल हो जाते हैं लेकिन ये अपनी साजिसों में इसलिए सफल नहीं हो पा रहे हैं क्योंकि इन्हें पता ही नहीं कि ये सामान्य भारतिय के विरुद लड़ रहे हैं उनके खिलाब खड़े हुए हैं ये प्रस्टाचारियों का कितना भी बड़ा गड़ जोड क्यों वना बना ले सारे प्रस्टाचारिये की मंच पे आ जाए सारे परिवारवादिये की जगा पे आ जाए लेकिन मोदी अपने रास्ते से लोटने वाला रही है ब्रस्ता चार और परिवारबाद के खिला मेरी लड़ाई जारी रहेगी दोस्तों और मैं देश को इन चीजों से मुक्त कराने के लिए प्रण लेकर के निकला हुआ इंसान हूँ मुझे आपके आशिर वाद चाहिए साथियों आज़ाति का ये अमृत काल हम सभी के प्रयासों का है जब हर एक भारतिय की शक्ति लगेगी हर एक भारतिय का परिश्रम लगेगा तो विक्सीद भारत का सपना भी हम जल्द से जल्द पूरा कर पाएंगे मुझे विश्वात है कि इसी भावना को रिपब्लिक नेटवर्ग भी निरंतर ससक्त करता रहेगा और अब तो अर्नम ने बता भी दिया है वो ग्लोबल ही जा रहे हैं तो भारत के आवाज को एक नई ताकत भलेगी मेरी उनको भी बहुत शुक्त कामना है और इमानदारी के साथ चलने वाले देश वासियों के संग्या बढ़ती ही चली जा रही है और वही भव्य भारत की गारंटी है दोस्तों मेरे देश वासी ही भव्य भारत की गारंटी है मैं आपको विश्वास दलाता हूं उसी में मेरा विश्वास है फिर एक बार आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद